लालू यादव को रांची हाइकोर्ट से बड़ी राहत मिली है रांची हाइकोर्ट ने लालू यादव की जमानत अवधी को 20 अगस्त के लिए बढ़ा दिये लालू यादव की सेहत को ध्यान में रखते वे रांची हाइकोर्ट ने यह फैसला सुनाया है लालुयादव की जमानत याचिका पर अगली सुनवाई 17 अगस्त को होगी लालुयादव के स्वास्त को देखते वे उसकी जमानत अवधी को बढ़ाया गया है लालुयादव फिलाल स्वास्त से जुड़ी कई समस्याओं से जूज रहे हैं और अब कुछ समय के लिए जमानत पर रहने के बाद वो आराम कर सकेंगे और बहतर इलाज भी करा पाएंगे तो लालु यादव को बड़ी राहत 20 अगस्त तक बड़ी है जमानत अवधी कि अब जाद आज वहां से दिश्चार्ज समरी इतने बाद दिया गया था उसमें चार विट के बाद फी रिपोर्ट करने कि निशार गया तो इसी के तहाद अभी हो मंबे में हॉस्पिटलाइज है वारा आज ये हमाने करीक करेंद हो जाने के शलके पुल कोट रेफरेंसा साथ ही जारा वजे से समय के अभाव में वेक अगले सुगरवार को सुर्माई होगी होगी आज जमाल जमानत की अवधी जो है वह फीस अगस्तक्य के बाद अब ख़तम हो रहे हैं पंदरा अगस्त के दिन ख़वर पिर जादे अनकाई के साथ से योगी विजे गोफ हमारे साथ जुड़ गए है विजे लालू परशाद यादव को बड़ी राहत मिलती हुई देगे लालू परशाद यादो की अबड़िक जमानत याचीका को लेकर आज सुनवाई हुई थी लालू परशाद की अदिवक्ता की और से तीन महने का अबड़िक जमानत की अवधी बढ़ाने को मांग की गई थी मामले की सुनवाई अप्रेश कुमार सी की कोट में हुई सुनवाई के दौरान चुकि समय अभाव के कारण इनकी आंसिक सुनवाई को पाई मामले को लेकर चुकि लालो परसाद यादो की जो अबनिक जमानत की जो समय अधी थी वो 15 अगस्त को समाप्त हो रही थी ऐसे में लालो परसाद यादो को 15 अगस्त को हजिर होना पड़ता है उसको लेकर पीडियसें डाला गया था समय अधी बढ़ाने को लेकर कि तीन मैने का जो समय है उसको बढ़ा दिया जाए कि इसकी सुनवाई फिर से 17 अगस्त को पुना होगी उसने बिचार किया जाएगा कि लालो परसाद यादो को तीन मैने का जो अबनिक जमानत की अधी बढ़ाने की जो याथी का दायर की गई है वो क्या उसके लाइक है कि नहीं दिया जा सकता है कि नहीं तमाम जो मामिले जी बहुत बहुत धन्यवाद विजय इन तमाम जानकारियों के लिए रमाई साथ जुड़ने के लिए तो आज़ेडी सुप्रीमो लालु प्रशाद यादव को रांची आई कोट से बड़ी राहत मिलती भी रांची आई कोट ने लालु यादव की जमान अतावदी को 20 अगस्त के लिए बढ़ा दिया है लालु यादव की सेहत को ध्यान में रखते वे रांची आई कोट ने या फैसला सुनाया